Hello students, class 12 chemistry के एक most important video में आपका स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, अगर आप class 12 में हैं और आपको भी बोर्ड एग्जाम में chemistry का पेपर देना है तो इस video को आप लास्ट तक देखते रहें, क्योंकि इस video में हम class 12 chemistry के टॉप लेसन्स से 12 महत्वपूर्ण अति लघु उत्तरीय प्रश्नों को उनके उत्तर के साथ डिस्कस करेंगे, जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा important है। तो स्टूडेंट, हम इस video में उन लेसन के important अति लघु उत्तरीय प्रश्न देखेंगे जिनसे बोर्ड एग्जाम में ज़्यादातर अति लघु उत्तरीय प्रश्न आते हैं। तो हम answer के साथ देखने वाले हैं, तो आप इस video को लास्ट तक देखते रहिए और अगर video पसंद आए तो video को लाइक कर दीजिए। तो देखिए स्टूडेंट, सबसे पहला क्वेश्चन हमने लिया है class 12 chemistry के वैद्युत रसायन चैप्टर से, ठीक है। वैद्युत रसायन, रासायनिक बलगतिकी, पृष्ठ रसायन, ठीक है, और तत्वों के निष्कर्षण के सिद्धांत एवं प्रक्रम, इन चार चैप्टर पे ज्यादातर अति लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं। तो उन्हीं चैप्टर्स में से हम देखेंगे आज, तो इस video को लास्ट तक देखते रहिएगा। तो चलिए स्टूडेंट, सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं कि कॉपर सल्फेट के विलयन में लोहे की कील डालने पर क्या होगा। यानी कि आप किसी टैब में, मान लीजिए यह है एक टैब, ठीक है, टब है, इसमें आपने कॉपर सल्फेट का विलयन लिया है, सी यू एस ओ फोर का विलयन, ठीक है, कॉपर सल्फेट का विलयन। अब आपने किया क्या, इसमें एक लोहे की कील डाल दी, ठीक है, लोहे की कील डाल दी, तो होगा क्या, ये आपसे पूछा जा रहा है कि कॉपर सल्फेट के विलयन में लोहे की कील डालने पर क्या होगा। तो आप प्रैक्टिकली समझ सकते हैं कि कॉपर सल्फेट के विलयन में लोहे की कील डालने पर क्या होगा स्टूडेंट। लोहे की कील, आप लोग समझिए, लोहे की कील के ऊपर, ठीक है, के ऊपर कॉपर की परत चढ़ जाएगी, परत चढ़ जाएगी। यानी कि अगर कोई पूछता है तो आप इतना आंसर दे सकते हैं कि अगर कॉपर सल्फेट के विलयन में लोहे की कील डाला जाए तो कॉपर, तो लोहे की कील के ऊपर कॉपर की परत चढ़ जाएगी। अब कोई पूछे क्यों चढ़ जाएगी, या फिर एग्जाम में पूछा जाए कि क्यों चढ़ जाती है, आपको कारण के साथ बनाना हो, बताना हो, तो आप कह दीजिए क्योंकि, ठीक है, क्योंकि कॉपर की सक्रियता, अब सक्रियता यहां पर एक वर्ड आ गया है, यानी कि कॉपर की सक्रियता जो है लोहे से कम होती है, लोहे से कम होती है, ठीक है। तो इतना स्टूडेंट आप लोग आंसर दे सकते हैं। अब हम एक बार फिर से समझते हैं पूरे को। कॉपर सल्फेट के विलयन में लोहे की कील डालने पर क्या होगा, तो होगा क्या आंसर में, कॉपर सल्फेट के विलयन में लोहे की कील अगर आप डालेंगे तो लोहे की कील के ऊपर कॉपर की परत चढ़ जाएगी, जैसे यहां पर मैंने बताया, ठीक है।
अब क्यों चढ़ जाएगी? क्योंकि कापर जो है इसकी सक्रियता लोहे से कम है, यानी कि लोहा कापर से अधिक सक्रिय है, इसीलिए स्टूडेंट ये कापर की परत जब आप कापर सल्फेट के विलयन में लोहे की कील डालेंगे तो लोहे की कील पर कापर की परत चढ़ जाएगी। सिंपल सा आंसर है, सिंपल सा क्वेश्चन है। इस प्र, इस प्रकार के क्वेश्चन वैद्युत रसायन चैप्टर पे ज्यादातर पूछे जाते हैं। दूसरा क्वेश्चन हमारा आता, आता है स्टूडेंट, वो क्या है? दूसरा क्वेश्चन हमारा स्टूडेंट के कोलराउश का क्या नियम है, कोलराउश का नियम क्या है? तो सिंपली मैंने आपको हेनरी का नियम, कोलराउश का नियम, ये सब मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ाया है, लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप लोग जाकर देख सकते हैं। यहाँ पर मैं इसका आंसर नहीं बताऊंगा क्योंकि जब मैंने पढ़ाया है तो आप लोग वहां से भी जाकर देख सकते हैं, ठीक है। अब चलिए बच्चों हम लोग हम लोग तीसरा अपना क्वेश्चन देखते हैं जिसको हम आंसर के साथ देखेंगे। तो इसको मैंने बहुत ही अच्छे से विशिष्ट चालकता से क्या तात्पर्य है, इसका मात्रक क्या है, तो इसको मैंने डेफिनेशन, सूत्र और मात्रक सब कुछ मैंने बताया है, वो भी लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। लेकिन यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा समझते हैं विशिष्ट चालकता होता क्या है स्टूडेंट। इसे हम लोग डिनोट करते हैं सिंपली सिग्मा से, यानी कि कप्पा से, ठीक है। Kappa equal to one upon rho, यानी कि अगर आपको डेफिनेशन बनाना चाहें तो आप कह सकते हैं कि विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को विशिष्ट चालकता कहते हैं। ये रो क्या है स्टूडेंट, विशिष्ट प्रतिरोध है। तो देखिए विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को हम क्या कहते हैं, कप्पा, और कप्पा है विशिष्ट चालकता, ठीक है। अब कोई पूछे स्टूडेंट कि इसका मात्रक क्या होगा, यहाँ पर पूछा भी यही गया है कि विशिष्ट चालकता से क्या तात्पर्य है, तो आप लोग कह सकते हैं विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को विशिष्ट चालकता कैसे कहते हैं। इसे ग्रीक अक्षर कप्पा से डिनोट करते हैं, प्रदर्शित करते हैं, और इसका मात्रक होता है student ohm inverse centimetre inverse, centimetre inverse, या फिर आप कह सकते हैं साइमन सेंटीमीटर इनवर्स, ठीक है। इस प्रकार से आप लोग कह सकते हैं साइमन सेंटीमीटर इनवर्स, दोनों में से कोई भी कह सकते हैं, या फिर ओम को आप इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, ohm ohm inverse centimetre inverse, तो बात एक ही है, वही चीज है, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका मात्रक भी आप लिख सकते हैं। तो विशिष्ट प्रतिरोध अगर आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाए तो विशिष्ट चालकता, तो आप कह सकते हैं कि विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को विशिष्ट चालकता कहते हैं। इसका मात्रक होता है ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स या फिर साइमन सेंटीमीटर इनवर्स, ठीक है। ये दूसरा मात्रक है, एक में नहीं है, ठीक है, ये अलग है और वो अलग है, ठीक है। और या आप लिख सकते हैं ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स, तो ये आप लोग कर सकते हैं। चौथा हमारा आता है, हमें इसे पहचानना है और लिखना है इसकी इकाई, ठीक है। तो पूछा क्या गया है इसमें कि निम्नलिखित अपक्रिया की कोटि और वेग स्थिरांक की इकाई लिखिए। जैसे दिया गया है यहाँ पर H two plus C L two equal to two H C L, ये किस कोटि की अभिक्रिया है पहले इसको समझिए। ये है स्टूडेंट प्रथम कोटि की अभिक्रिया, प्रथम कोटि, सॉरी स्टूडेंट यहाँ पर आप लोग शून्य कोटि की अभिक्रिया है, ठीक है, शून्य कोटि की अभिक्रिया, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग गलती मत कीजिएगा, ये प्रकाश की उपस्थिति में हो रही है तो ये शून्य कोटि की अभिक्रिया है। तो आप लोग कह सकते हैं कि H two C L two ऐसे पूछ लेगा कि निम्नलिखित अभिक्रिया की कोटि और वेग स्थिरांक की इकाई ज्ञात कीजिए, जैसे दे दिया गया H two plus C L two that gives out two H C L. ये है शून्य कोटि की अभिक्रिया और शून्य कोटि की अभिक्रिया की वेग स्थिरांक की का जो इकाई होता है यानी कि मात्रक होता है वो होता है mole litre inverse, mole litre inverse second inverse, ठीक है, सेकेंड इनवर्स, ठीक है, ये आप लोग लिख सकते हैं। यानी कि सिंपल अगर ऐसे पूछा गया है तो आप लोग कह सकते हैं शून्य कोटि की अभिक्रिया और इसका मात्रक लिख सकते हैं, वेग स्थिरांक की इकाई लिख सकते हैं mole litre inverse second inverse. अब यहाँ पर स्टूडेंट ये है रासायनिक बलगतिकी चैप्टर का एक इंपॉर्टेंट अतिलघु उत्तरीय प्रश्न। तो स्टूडेंट इसमें मैं आपसे कहना चाहूँगा कि जब आप बोर्ड एग्जाम देने जाइएगा तो रासायनिक बलगतिकी में कुछ टॉपिक आप पढ़कर जाइएगा, जैसे प्रथम कोटि की अभिक्रिया, शून्य कोटि की अभिक्रिया, आभासी एकाणुक अभिक्रिया, ठीक है, या फिर तृतीय कोटि की अभिक्रिया, ये सब मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, तो जाकर देख लीजिएगा। वहाँ इस यहाँ पर मैंने उन्हें नहीं लिखा है, तो ऐसा आप मत कहिएगा कि सर ने इसे नहीं बताया था इंपॉर्टेंट में, वो भी इंपॉर्टेंट है, आप लोग उसको जाकर पढ़ लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इससे पहले भी तो मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, ठीक है, हर लेसन का हर चैप्टर का मैंने बना है, तो आप लोग जाकर उससे पढ़ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, हम अपना पांचवा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं अतिलघु उत्तरीय में। तो स्टूडेंट हमारा पांचवा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पृष्ठ रसायन चैप्टर से। क्वेश्चन क्या है कि समांग और विषमांग उत्प्रेरण को एक एक उदाहरण देकर समझाइए, यानी कि समांग उत्प्रेरण क्या होता है और विषमांगी उत्प्रेरण क्या होता है, उदाहरण देकर समझाइए। तो ये आप लोग जाकर देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा, मैंने पढ़ाया बहुत अच्छे से, तो आप लोग वहां से जाकर तैयार कर सकते हैं, बार बार पढ़ाने से कोई फायदा नहीं है, ठीक है। तो आप लोग वहां पर जाइए, अच्छे से समझिए। छठवां देखिए स्टूडेंट, द्रव स्नेही और द्रव विरोधी कोलाइड किसे कहते हैं, एक एक उदाहरण देकर समझाइए। तो इसको भी मैंने आपको पढ़ा दिया है, इसका भी लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, तो जाकर देखिए। डिस्क्रिप्शन तो आप जानते होंगे वीडियो के नीचे होता है, ठीक है। तो द्रव स्नेही और द्रव विरोधी कोलाइड किसे कहते हैं, तो ये भी मैंने पढ़ाया, इसको भी यहाँ पर पढ़ाने की कोई आवश्यकता नहीं है। क्वेश्चन मैंने बता दिया कि ये इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग जाकर वहां से तैयार कर सकते हैं, या आपका तैयार है तो बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर मैं पेप्टीकरण के बारे में बताना चाहूँगा, पेप्टीकरण आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तो इसके बारे में मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा कि पेप्टीकरण होता क्या है। तो देखिए पेप्टीकरण क्या होता है स्टूडेंट, ये पेप्टीकरण की विधि जो है स्कंदन के विपरीत है, यानी कि स्कंदन में हम क्या करते थे, स्कंदित करते थे, लेकिन पेप्टीकरण में क्या करेंगे, हम कोलाइडी विलयन के रूप में उसे परिवर्तित करेंगे। देखिए क्या है, पेप्टीकरण की विधि स्कंदन के विपरीत है। इसमें ताजे बने अवक्षेप को किसी विद्युत अपघट्य के तनु विलयन के साथ हिलाने पर कोलाइडी विलयन बनता है, यानी कि यहाँ पर कोलाइडी विलयन बनता है, वहां पर क्या होता था, कोलाइडी विलयन स्कंदित होता था, ठीक है, और यहाँ पर क्या होता है, कोलाइडी विलयन बनता है। तो जब हम ताजे बने अवक्षेप को किसी विद्युत अपघट्य के तनु विलयन के साथ हिलाएंगे तो कोलाइडी विलयन यहाँ पर प्राप्त होगा। अब जैसे हम लोग इसका एग्जाम्पल भी यहाँ पर एक देख लेते हैं ताकि आप लोगों को और भी अच्छे से समझ में आए। तो जैसे फेरिक हाइड्रोक्साइड, फेरिक हाइड्रोक्साइड, ठीक है, आप लोग ऐसे लिखिएगा इसका एग्जाम्पल, फेरिक हाइड्रोक्साइड के ताजे अवक्षेप में, ताजे अवक्षेप में फेरिक क्लोराइड, फेरिक क्लोराइड का विलयन, का विलयन, ठीक है, मिलाने पर, तो आप लोग ऐसे इसका एग्जाम्पल लिख लीजिएगा ताकि आप लोगों को और भी अच्छे से समझ में आ जाए। तो मिलाने पर लाल रंग, लाल रंग का एफ ई ओ एच, ठीक है, एफ ई ओ एच, ये आपका ये नहीं रहेगा ब्रैकेट, एफ ई ओ एच का होल थ्राइज का कोलाइडी विलयन बनता है, ठीक है, यानी कि एफ ई ओ एच बनता है, ये कोलाइडी विलयन है एफ ई ओ एच का होल थ्राइज। तो समझ में आया। अब यहाँ पर सिंपल मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि पेप्टीकरण की विधि स्कंदन के विपरीत होती है। जब आप किसी ताजे बने अवक्षेप को किसी विद्युत अपघट के साथ तनु विलयन के साथ मिलाएंगे या हिलाएंगे तो कोलाइडी विलयन आपका बन जाएगा, ठीक है। अब जैसे हम एग्जाम्पल भी बता दिया मैंने कि फेरिक हाइड्रोक्साइड, ठीक है, के ताजे अवक्षेप में फेरिक क्लोराइड का विलयन मिलाने पर लाल रंग का एफ ई ओ एच का होल थ्राइज बनता है, जो कि एक कोलाइडी विलयन है, ठीक है। तो ये कोलाइडी विलयन बनाने की विधि है। तो देखिए फेरिक ऑक्साइड, फेरिक हाइड्रोक्साइड, यहाँ पर क्या लिखा गया है, ताजे बने अवक्षेप। यही फेरिक, फेरिक हाइड्रोक्साइड के ताजे बने अवक्षेप को अगर आप फेरिक क्लोराइड विद्युत अपघट के साथ मिलाएंगे तो लाल रंग का एफ ई ओ एच का होल थ्राइज बनेगा, जो कि है कोलाइडी विलयन। अब स्टूडेंट मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस करना, कुछ क्वेश्चंस बताऊंगा आपको, जो कि है तत्वों के निष्कर्षण के सिद्धांत एवं प्रक्रम चैप्टर से। आपको इतने क्वेश्चन अति लघु उत्तरीय में तैयार करके जाना है, इससे ज़्यादातर जो है पूछा जाता है अति लघु उत्तरीय प्रश्न इस चैप्टर से, तो आप लोग इसे तैयार जरूर कर लीजिएगा। और मैंने इन सभी को पढ़ाया है, लिंक सभी का आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सबसे पहला क्वेश्चन आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, दूसरा भी नहीं, तीसरा, इसमें सभी इंपॉर्टेंट है। देखिए क्या है आठवां क्वेश्चन, गालक क्या है, उदाहरण सहित समझाइए। मैंने पढ़ाया, लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बार बार पढ़ाने की आवश्यकता नहीं है। नौवां देखिए स्टूडेंट, धातुमल क्या है, उदाहरण सहित समझाइए। ये सब स्टूडेंट तत्वों के निष्कर्षण के सिद्धांत एवं प्रक्रम चैप्टर से हैं, इन सभी को आप लोग एकदम तैयार करके जाइएगा, ठीक है। दसवां है निस्तापन किसे कहते हैं, उदाहरण देकर समझाइए, इसको भी मैंने पढ़ाया है, इन सभी को मैंने पढ़ा दिया है। ग्यारहवां स्टूडेंट भर्जन किसे कहते हैं, उदाहरण सहित समझाइए, इसको भी मैंने पढ़ाया। और बारहवां है प्रगलन क्या है, उदाहरण देकर स्पष्ट कीजिए, इसको भी मैंने पढ़ाया है। तो आप लोग इसको स्टूडेंट चैनल पर ढूंढने से अच्छा मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, आप लोग जाकर यहाँ से अच्छे से इसको समझ लीजिएगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, ठीक है। और इन सभी को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, इस चैप्टर में अति लघु उत्तरीय आते हैं। तो स्टूडेंट I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पूरा मैंने आपको बता दिया कि क्या आता है क्या नहीं आता है, ठीक है। और अभी और भी चैप्टर्स हैं, इससे पहले भी मैंने अति लघु उत्तरीय बताया है, ठीक है। तो आप लोगों को लिंक सभी का डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, तो जाकर देखिएगा। तो स्टूडेंट आज के इस video में बस इतना ही, आप लोग तैयारी करते रहिए और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।